बोलिए।
देश के प्राइम मिनिस्टर मोदी जी और माननीय अमित शाह जी, ये दोनों लोग मिल करके देश के पैसा को भाजपा का प्राइवेट प्राइवेट लिमिटेड कंपनी समझ के पानी के तरह बहा रहे हैं। देश का पैसा देश की जनता के लिए है, न किसी पार्टी विशेष के लिए है। जहाँ जहाँ ये मीटिंग इतना कर रहे हैं, हर जगह सरकार का पैसा जा रहा है।
तेजस्वी यादव ने कहा है कि ये चुनाव आयोग नहीं बीजेपी आयोग हो गया।
ये बात सही बोला। जब ये बांग्लादेश गए तो बांग्लादेश में जाकर के इन्होंने जो भाषण दिया और बांग्लादेश में जाकर के ये चुनाव प्रभावित करने के लिए प्रोग्राम बनाया। क्या कि वहाँ का जो जितन जिस भाषा में, जिस एरिया में गए थे, वहाँ का बहुत सा लोग बंगाल में रहता है। एक देखिए, यहीं पर एक दरोगा का हत्या हो गया किशनगंज में बॉर्डर पर, उसके लिए ममता दीदी को गाली दे रहे हैं। अरे आपके सरकार में, आप ही का सरकार ना है बिहार में, क्राइम पोजीशन इतना बढ़ा हुआ है, रात दिन क्राइम हो रहा है, लूट, हत्या, बलात्कार, बैंक डकैती, मर्डर का इस पर कोई नजर नहीं है। ये लोग सिर्फ और सिर्फ संविधान को ताक पर रख करके और चुनाव के लिए बेदम है। बंगाल में, आसाम में, केरल में, आदि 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 महाराष्ट्र आदि तमिलनाडु में ये चुनाव जीतने के लिए भगवा रंग भगवा रंग को फहराने के लिए बेदम है। इनको देश की चिंता नहीं है। जबकि देश का 80 प्रतिशत आदमी किसान पर है, किसान ही से जीता है, लेकिन छह महीना हो गया न प्राइम मिनिस्टर कोई सूचना लिए और न होम मिनिस्टर। देश में दो ही पावरफुल बड़ी होता है सरकार में, एक प्राइम मिनिस्टर जो एक्सटर्नल अफेयर देखते हैं और इंटरनल अफेयर के मालिक होते हैं होम मिनिस्टर। लेकिन इन दोनों का कोई कहीं कुछ नहीं है। इनका सिर्फ गुणगान करना है कि भाजपा ने ये किया, भाजपा ने ये किया, भाजपा, अरे देश के सरकार ने ये किया, ये कहा कहते हैं भाजपा की सरकार ने किया, ये बात कहो ना कि सरकार ने किया। जैसे, और ये किसी संस्था को अछूता नहीं रहने देना चाहते हैं सबको। जैसे राम जन्मभूमि का कार्यक्रम बढ़ा, चाहे राम जन्मभूमि में फैसला दिया गोगोई साहब ने, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, लेकिन इसलिए भजाया कि प्राइम मिनिस्टर ने भजाया कि हमने करवाया, हमने करवाया। ये न्यायपालिका पर भी इसको कलंकित कर रहे हैं, इसलिए कि न्यायपालिका में है जो दोनों उनके लिए कोई पक्ष उनका नहीं होता है, वो निष्पक्ष होते हैं। लेकिन ये कहते हैं कि हमने करवाया हमने करवाया, उसकी संपुष्टि हो जाती है कि गोगोई साहब को राज्यसभा का मेंबर बना दिया। अब गोगोई साहब का राज्यसभा का मेंबर बनना उनको भी नहीं चाहिए था बनना। इतने पद से इतना बड़ा काम किए, उनको डिसीज़न भारत में बहुत बड़ा एक लड़ाई था, माने हिंदुओं और मुसलमानों के बीच, उसको दूर कर दिए, दोनों पक्षों ने उनका आदर किया, कदर किया। अभी भंजा रहे कि हमने कर दिया, हमने कर दिया, तो इससे तो संपुष्टि हो जाती है। ये इलेक्शन कमीशन को कहा जाता है निष्पक्ष है, ये भी अपने दायित्व को निर्वहन ठीक नहीं कर रहे। बंगाल में होता है तो ममता बनर्जी पर एक्शन लेते हैं, और इनके प्राइम मिनिस्टर जिस दिन वोटिंग होता है उस दिन बंगाल में मीटिंग करते हैं दूसरे जगह। ममता पर बनर्जी पर एक्शन लिया और प्राइम मिनिस्टर जिस दिन बंगाल में वोटिंग हो रहा है उसमें उस दिन बंगाल में मीटिंग जाके कर रहे हैं।
हाँ बंगाल
क्या इसका इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा चुनाव पर? चुनाव के दरमियान ही इनको बांग्लादेश जाने की क्या आवश्यकता थी? अब बांग्लादेश में गए तो वहाँ पूजा करने गए कहाँ पर, जिसकी आबादी बहुत सा वेस्ट बंगाल में है और मतदाता है, और उन्होंने वहाँ पर जाके कहा, और वहाँ की जो प्राइम मिनिस्टर साहिबा से है कि हमने आज़ादी में, आपके आज़ादी में बहुत भाग लिया है। ये कब भाग लिए भाई? हमको ये बात समझ में नहीं आती है कि क्या बोलते हैं। कभी कहते हैं पैंतीस बरस में हम तक चाय बेचा, अब बयालीस पैंतालीस बरस उभरे हैं। तो ये कब पढ़े या कब आरएसएस का काम किए या कब क्या किया? इतना गलत बयानी देने वाला प्राइम मिनिस्टर हम नहीं देखा। कहे कि हम बैठेंगे तो ब्लैक मनी लावेंगे, एक मनी, एक पैसा ब्लैक मनी नहीं आया। नोटबंदी से कहा कि सब ब्लैक मनी हो जाएगा समाप्त, एक पैसा कहीं कुछ नहीं मिला। ये सिर्फ़ एंड सिर्फ़ इससे गरीबों को ही आदि नुकसान हुआ। कितने गरीब शहीद हो गए, कितने गरीबों की बहु बेटियों की शादी विवाह नहीं हो सका, कितना पैसा के अभाव में इलाज के बिना मर गया। ये इनका है। दूसरी चीज ये कहते हैं कि हम किया एक सौ यदि नोट बदली से बता दिया आपको, फिर कहें कि हम ब्लैक मनी लावेंगे उसका जब बता दिया आपको, फिर कहें कि हम पंद्रह लाख रुपया हर को देंगे, आज तक एक पैसा किसी को नहीं मिला। ऐसा कहीं प्राइम मिनिस्टर बोलता है? और प्राइम मिनिस्टर के बोलने का मतलब है प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं, इसका मतलब काम हो रहा है। ये नहीं है कि बोल दिया, जो मन में आया बोल दिया।
क्राइम ग्राफ बहुत बढ़ा हुआ है।
हाँ, बहुत बढ़ा हुआ है। इस लाइन पर प्राइम मिनिस्टर, होम मिनिस्टर को ध्यान देना चाहिए। होम मिनिस्टर का मतलब सिर्फ़ दिल्ली नहीं है, पूरे देश में कहाँ क्या पोजीशन है। तो एक किशनगंज में जो हुआ एक दरोगा का मर्डर, वो बहुत ही निंदनीय है, घोर माने उसकी कितनी भी कितनी भी निंदा की जाए, किशनगंज के बॉर्डर पर हुआ, किशनगंज बंगाल के तो प्राइम मिनिस्टर ममता दीदी को गाली दे रहे थे।
वो बंगाल में हुआ ना सर? वो बंगाल हाँ।
बिहार सरकार से क्यों नहीं पूछा कि तुम्हारा क्राइम पोजीशन इतना? तो जहां जहां भाजपा और का सरकार है, चाहे जहां शरीक है, वहां इनको क्राइम नहीं बुझा रहा है, इनको बुझा रहा है सिर्फ चुनाव। प्राइम मिनिस्टर ने जो स्टेटमेंट दिया ममता देवी पर, उस ममता दीदी पर, वो जो किशनगंज वाला अति में जो मर्डर हुआ अति दरोगा का, उसमें भी पॉलिटिक्स लग, पॉलिटिक्स लगाए हुए थे ममता पर, ममता पर। अरे आप अपने मुख्यमंत्री से क्यों नहीं पूछते हैं? मुख्यमंत्री को क्यों नहीं कहते कि क्राइम कंट्रोल करो? उस पर कहीं कुछ नहीं। हरियाणा अधी में, यूपी में एगो बड़का कांड हुआ, नाबालिग का रेप किया, मर्डर हुआ, उसमें आईएएस को बचा लिया और दूसरे दूसरे लोगों को फंसा दिया। यही मधुबनी में तो पांच आदमी को काटा वो एकदम होली के दिन, दिन दहाड़े।
मधुबनी मधुबनी में होली के पाँच गो
वो तो तेजस्वी यादव गए तो कुछ किए तो मैंने अभियुक्त पकड़ाया। तो हमरा ये कहना नहीं, हमरा ये कहना है कि जो संवैधानिक अभी मैंने संवैधानिक पद पर है उसको अपने संविधान के रक्षा करना चाहिए और पद की गरिमा को समझना चाहिए। न्यायपालिका को ये गोगोई साहब ने कलंकित करवा दिया, क्योंकि भाजपा वाला कहता है कि हमने करवा दिया, हमने करवा दिया। अब जब भाजपा वाला बोलेगा और ये बन गए राज्यसभा के मेंबर तो संपुष्ट हो जाता है। उसी तरह से इलेक्शन कमीशन, इलेक्शन कमीशन निष्पक्ष है तो ममता पर लगा दिया 24 घंटे का बैन। और वो जाके प्राइम मिनिस्टर बोल रहे हैं बांग्लादेश में और बोल रहे हैं यूपी में, बंगाल में, जिस दिन चुनाव है उसी दिन जा रहे हैं, उस पर नहीं बोल रहे हैं। देश का पैसा होम मिनिस्टर और प्राइम प्राइम मिनिस्टर दोनों पानी की तरह बहा रहे हैं। एक।